बहुत अच्छा सवाल किया है कि मनुष्य को ये जीवन क्यों मिला है, मनुष्य को ये जीवन क्यों मिला है। सबसे पहले हम समझ लें कि मनुष्य इस दुनिया के जो सबसे पहले इंसान थे, उनको इस्लाम धर्म में आदम अलैहिस्सलाम कहा गया है और हिंदू धर्म में हिंदू हिंदू धर्म में जो है मनु कहा गया है। मनु मनु से बना है मनुष्य, जो आज मनुष्य कहते हैं, और आदम से बना है आदमी, तो सभी लोगों को आदमी कहते हैं। सारी कायनात का मालिक एक है। जितने भी इंसान धरती पर फैले हुए हैं, उस ईश्वर की सबके अंदर एक ही रचना है, अच्छाई पर चल बुराई से बच। और इस दुनिया के अंदर माहौल भी आप देखें अच्छाई बुराई का ही है। धरती पर जितने भी इंसान हैं सब एक माँ बाप की औलाद हैं। बोली का जवान का फ़र्क है। हिंदू धर्म में मनु कहते हैं पहले इंसान को, और इस्लाम धर्म में आदम कहते हैं। मनु से मनुष्य बना और आदम से आदमी बना, यानी मनु से निरे मनुष्य फैल गए और आदम से निरे आदमी फैल गए। तो हम दुनिया के सारे इंसान एक माँ बाप की औलाद हैं, हम सब का मालिक एक ही है। अब जिस मालिक ने, जो सच्चा मालिक है हमारा, संसार का सच्चा मालिक, वो अपनी आखिरी किताब कुरान मजीद में फरमाता है, कहता है कि ए दुनिया के इंसानों, हम सब से कह रहा है वो, दुनिया के सारे इंसानों से कह रहा है वो कि ए दुनिया के इंसानों, हमने तुम्हें एक मर्द और एक औरत के जोड़े से पैदा किया है और फिर हमने तुम्हें गांव और शहरों में, कबीलों में और ख़ानदान में बांट दिया, ताकि तुम आपस में एक दूसरे को पहचानो कि हम सब एक माँ बाप की औलाद हैं, खूनी रिश्ते के भाई हैं। आपस में एक दूसरे को पहचानो, आपस में मोहब्बत करो, ना कि तुम नफ़रत करो। और संसार के सच्चे मालिक अल्लाह के नज़दीक जात पात, रंग नस्ल, छूत छात, ऊंच नीच ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह के नज़दीक सारे इंसान बराबर हैं। अगर कोई बड़ा है तो वो बड़ा है जो अल्लाह से ज़्यादा डरता हो और उससे डरकर उसकी अच्छाई पर ज़्यादा चलता हो और बुराई से ज़्यादा बचता हो। अल्लाह से डरता हो, अच्छाई पर चलता हो, बुराई से बचता हो, वो अल्लाह के नज़दीक उसका मर्तबा बड़ा है। बाकी सारे इंसान बराबर हैं। अब हम ये भी समझ लें कि शैतान दिखता तो है नहीं, मगर ईश्वर अल्लाह के हुक्मों के ख़िलाफ़ लोगों को गुमराह करता है, भटकाता है। आज आप देख लें कि जातिवाद के नाम पर कितना शैतान ने जहर घोल रखा है इंसानों के अंदर, फसाद फैला रखा है इंसानों के अंदर। दुनिया के सारे इंसान एक माँ बाप की औलाद हैं, मगर इनमें फसाद फैलवा रखा है कि तू ऊंच, मैं नीचा, मैं ऊंचा हूँ, तू नीचा है, तू फलाना है, तू ढिमाका है।
तो मेरे भाइयों, हमें सच्चाई को समझना है, शैतान के फंदे से बचना है और इस जीवन के समय को जो दुनिया में हमें मिला है जीने के लिए, जो इम्तिहान के लिए मिला है, इसे कामयाब करना है। इससे पहले कि जो हमें समय दिया गया है दुनिया में इम्तिहान का, जीवन जीने का, वो समय ख़त्म हो जाए, मौत का वक्त आ जाए, हमें अपने जीवन को कामयाब करना है और ईश्वर अल्लाह के आदेशों को सही शांतिपूर्वक सुनना है और समझना है। याद रखें, जो अपने बनाने वाले सच्चे मालिक अल्लाह ईश्वर की नाशुक्री दुनिया में करेगा, यानी उसने पैदा किया इंसान को, जीवन का समय दिया, खिला रहा है, पिला रहा है, सब कुछ उसी का है, ज़मीन और आसमान के बीच जो भी कुछ है सब उसी का है। तो याद रखें, उसने नाशुक्री की, अल्लाह का एहसान ना माना है, अल्लाह का नाशुक्रा मरने के बाद बहुत पछताएगा, जब हमेशा के लिए जीवन की बाजी हार जाएगा, इस इम्तिहान में, इस ज़िंदगी के इम्तिहान में फ़ेल हो जाएगा तो बहुत पछताएगा और रोएगा और अपने दोनों हाथ कौनियों समेत तक चबा जाएगा। हमेशा जीवन की बाजी हारने का गम उसको इतना बड़ा होगा, इतना बड़ा होगा कि अपने हाथों को चबाने का दर्द भी उसे महसूस ना होगा। पछतावा इतना गहरा होगा, क्योंकि ये जीवन पहली बार और आखिरी बार ही मिला है, सबको दिया गया है इम्तिहान के लिए। असल जीवन मौत के बाद है। ये दुनिया ईश्वर की तरफ से इम्तिहान का जहान है। यहाँ सबका टेस्ट लिया जा रहा है, यहाँ सबका इम्तिहान लिया जा रहा है। जो अपने मालिक को राज़ी करके मरा, वो अगर इस परीक्षा में पास हो गया तो मौत के बाद हमेशा कामयाबी का जीवन है, स्वर्ग का जीवन है। अगर यहाँ पर मालिक की नाफरमानी करके उसका उसका नाशुक्रा बन के मरा तो मौत के बाद हमेशा तबाही का जीवन है, नरक की आग में। तो याद रखें, अल्लाह का नाशुक्रा मरने के बाद बहुत पछताएगा कि ऐ काश मैं शांत होकर अल्लाह की मर्ज़ी को जानता, अपने बनाने वाले सच्चे मालिक की मर्ज़ी को जानता, उसने मुझे क्यों पैदा किया, गौर करता, उसने मुझे क्यों जीवन का समय दिया, मैं गौर करता। अगर मैं शांति के साथ अपने मालिक का ज्ञान समझता, अज्ञान से दूर हो जाता, अज्ञान से दूर हो जाता और ज्ञान को समझता, तो मैं अपने मालिक को राज़ी कर लेता और आज मैं नरक से बच जाता और हमेशा स्वर्ग में कामयाबी का जीवन पाता। लेकिन मेरे भाइयों, उस वक्त के पछताने से कुछ नहीं होगा। जो भी हमें समय दिया गया है, इस दुनिया में समय दिया गया है, जब तक हमारे सांस चल रहे हैं, हम जो मेहनत कर लेंगे वही हमारे मरने के बाद काम आएगी। और जो इन बातों को कहानी किस्से और वहम करेगा और खेल समझेगा, मरने के बाद वो नाकाम हो जाएगा, फिर उसका कुछ नहीं हो पाएगा। तो मेरे भाइयों, सबसे पहला सबसे पहला और सबसे बड़ा एहसान और सारा एहसान, सबसे पहला और सबसे बड़ा सारा एहसान हर इंसान पर अल्लाह का है, जिसने उसे पैदा किया है। इस दुनिया में इंसान का कुछ भी नहीं है।
जो अपने मालिक की मर्ज़ी को समझेगा। कुरान मजीद में सबसे पहली जो आ, सबसे पहला जो मैसेज आया आसमान पर से, वो क्या आया? इकरा। हर इंसान से अल्लाह ने कहा कि मेरे पैदा किए हुए इंसान, मेरी मर्ज़ी को पढ़। मैंने तुझे जीवन क्यों दिया है? जीवन का समय क्यों दिया है? अगर तूने मेरी मर्ज़ी पढ़ी, मेरी मर्ज़ी पर चल के आया तो तेरा जीवन कामयाब है। और अगर तूने मेरी मर्ज़ी ना पढ़ी कुरान मजीद में तो तेरा जीवन नाकाम है। चाहे तूने दुनिया की हर चीज़ पढ़ी, मेरी मर्ज़ी ना पढ़ी कुरान में, तो तेरा जीवन नाकाम है। तो याद रखें, दुनिया का इंसान, दुनिया में इंसान का कुछ भी नहीं है। दुनिया की हर चीज़ को, दुनिया को अगर इंसान अल्लाह की मर्ज़ी को पहचाने, जो इंसान अल्लाह की मर्ज़ी को पहचानेगा, हैं, और दुनिया की हर चीज़ की मोहब्बत छोड़कर, हाँ, सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत मरकर लेके जाएगा तो अल्लाह के इनाम जन्नत का हकदार बन जाएगा, स्वर्ग का हकदार बन जाएगा। इंसान कुछ तो गौर करे कि इस कायनात के सिस्टम को कोई और चला रहा है, हैं? मेरी जान किसी के कब्जे में है, मैं दुख को पसंद नहीं करता, वो भेजता है तो मैं रोक नहीं सकता। उस मालिक की मर्जी क्या है? इंसान धोखे में दुनिया को हमेशा घर समझता है और दुनिया से मोहब्बत करता है, जैसे दुनिया में हमेशा रहना हो, और अपने सामने लोगों को मरते हुए देखता रहता है, अपनी मौत के होश में नहीं आता कि जैसे और लोग मेरे सामने दुनिया को छोड़ के चले गए, इस तरह से मुझे भी जाना है। बड़ा बदनसीब है, बड़ा बदबख्त है वो इंसान कि दूसरे की अर्थी जा रही हो, दूसरे की मैयत जा रही हो, उसको देखकर खुद सबक हासिल ना करे कि आज मर के ये जा रहा है, कल को मेरा भी नंबर है। दुनिया की मोहब्बत इंसान के अंदर छलकती है, उसके बोल से, उसके उसके रंग ढंग से, हैं, छलकती है, दिखती है कि इसको दुनिया से मोहब्बत है, दुनिया को हमेशा घर समझे बैठा है, मरने का बिल्कुल भी होश नहीं है। इसलिए मेरे भाइयों, सच्चाई को अपने बनाने वाले सच्चे मालिक की मर्जी को शांति के साथ सुनो और समझो, ताकि तुम अंधकार से निकल सको और ज्ञान की रोशनी में आ सको और इस जीवन के समय को कामयाब बना सको, शैतान के फंदे से बच सको। अब देखो ना, इस दुनिया में धोखा और झूठ ऊपर ऊपर फैला हुआ है, सच्चाई उसके नीचे ढकी हुई है। अब जो शांति के साथ मालिक से डरकर उस सच्चाई पर गौर करेगा तो धोखा और झूठ से बच जाएगा। ये दुनिया अजीब है। इस दुनिया में हमेशा जीने की और रहने की बात हर आदमी करता है। आप देखते हैं जहाँ चार लोग बैठे, दस लोग बैठे, वहाँ पर जो है वो दुनिया ही की बात करते हैं, हमेशा जीने की, हमेशा रहने की, दुनिया के कारोबार की। यहाँ से मरकर जाने की बात कोई नहीं करता। तो याद रखना, जीवन का समय सबको मिला है। जिसने सच्चाई पर गौर किया, जिसने अपने मालिक को पा लिया, उसका जीवन मौत के बाद कामयाब है। और जिसने अपने मालिक को नहीं पाया, सच्चाई पे गौर न किया, दुनिया के धोखे में खेलता रहा और जीवन के समय को बर्बाद कर लिया, यहाँ तक कि मौत का समय आ गया, वो मौत के बाद नाकाम है।
याद रखें, जिन्होंने अल्लाह को पा लिया, जिन लोगों ने अल्लाह को पा लिया, उनकी बात अल्लाह का मोहताज बनकर सुनो, तुम भी अल्लाह को पालोगे और जीवन की नाकामी से बच जाओगे। तो मेरे भाइयों, अल्लाह ने जन्नत का, स्वर्ग का, हमेशा जीने का नशा भी इंसान के अंदर इतना ज़बरदस्त रखा है, इतना ज़बरदस्त रखा है कि इंसान रात दिन इस दुनिया में अपनी आँखों के सामने अपने जैसे इंसानों को मरते हुए देखता रहता है, मगर अपनी मौत को फिर भी भुलाए रखता है, नज़रअंदाज करता रहता है कि जैसे उसे मरना ही ना हो, और दुनिया के खेल तमाशे में लगा रहता है, माल दौलत बटोरता रहता है। फिर अल्लाह ताला इंसान के ऊपर दुखों के पहाड़ तोड़ कर इस ज़िंदगी और दुनिया की हकीकत दिखाता है कि ये दुनिया धोखा है, ये ज़िंदगी धोखा है। फिर इस नशे से बाहर निकलने का हुक्म दिया उसने कि सच्चाई के होश में आ। मेरे भाइयों, इस दुनिया का दस्तूर है कि मरने के बाद दुनिया के लोग हमें अकेले अल्लाह के हवाले कर देंगे। ये सब ले जाएंगे हमें कब्रिस्तान, हमारी कब्र खोद के, हैं, हमें लटा करके, और यही हमारे घर वाले हमारे ऊपर मट्टी फेंकेंगे, हमारा अंतिम संस्कार करके आएंगे। तो मेरे भाइयों, जब हमें मरकर अल्लाह के हवाले होना है तो हम जिंदे पर ही अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दें, अपने आप को अल्लाह के सामने सरेंडर कर दें, समर्पित कर दें। इसी को इस्लाम कहते हैं। तो हम अपने आप को अल्लाह के हवाले कर दें, जैसे अल्लाह अपनी रचना के आधार पर कुरान में कहता है वैसे ही करें, ताकि मौत के बाद कामयाबी मिले। तो अल्लाह से डरकर उसकी मर्ज़ी को जानें, ताकि वो हमें अपना सच्चा रास्ता दिखाए। अल्लाह के सिवा इस कायनात में कोई सच्चा रास्ता दिखाने वाला नहीं है। और याद रखें, घमंड सिर्फ अल्लाह के लिए है, सारी इज्जतें अल्लाह के लिए हैं, सारी तारीफ़ अल्लाह के लिए हैं। जो इंसान घमंड करता है वो अल्लाह के हक़ को छीनता है, वो अल्लाह की दी हुई ढील का गलत फ़ायदा उठाता है। अब देखो ना, ये जितने भी लोग फ़िरक़ों में बटे हुए हैं, अलग अलग गिरोहों में बटे हुए हैं, धर्मों में बटे हुए हैं, ये घमंड में अल्लाह की बात नहीं सुनते, अपने बनाने वाले सच्चे मालिक की मर्ज़ी को नहीं समझते। अल्लाह ऐसे लोगों को, ऐसे घमंडियों को सच्चा रास्ता नहीं दिखाता। अल्लाह सच्चा रास्ता उन लोगों को दिखाता है जो अल्लाह के सामने झुक जाते हैं, अपनी गर्दन को डाल देते हैं और अल्लाह से डर कर उसकी मर्ज़ी को जानने की कोशिश करते हैं। आप कभी गौर करें, संसार के सच्चे मालिक ने आसमान को जैसा बनाया है वो वैसा ही रुका हुआ है, मगर इंसान की जो बुद्धि है, जो अकल है, ये चलामान है, चलती रहती है, कभी नरम कभी गरम, कभी गुस्सा आता है इंसान को, कभी नरम होता है। तो ये क्यों है? इम्तिहान लेने के लिए। तो ये क्यों बनाई है? ताकि इंसान अपने घमंड को ख़त्म करे और अपने मालिक के सामने झुक जाए। इसी में इंसान की कामयाबी है, इसी में इंसान की भलाई है।
कुरान कहता है, जिसने ये कहा कि मेरा रब, मेरा पालने वाला, मेरा हिमायती, मेरा मददगार, मेरा कारसाज, मेरा पुश्तपना सिर्फ अल्लाह है, मेरा बनाने वाला सच्चा मालिक है, और इस बात पर जम गया, उसने कामयाबी की राह पकड़ ली। तो मेरे भाइयों, अल्लाह से ताल्लुक़ बनाएं, उसकी मर्ज़ी को जानें, ताकि वो हमें अंधेरे से निकाल कर रोशनी में लाए, हमें मौत के बाद की ज़िंदगी की रोशनी समझाए। इस दुनिया को ही इंसान सब कुछ समझता रहता है, मालिक की तरफ ध्यान नहीं देता है। आंख मिचने दो, फिर तुम्हें मालूम पड़ेगा कि ये दुनिया की ज़िंदगी कितनी बेकार थी। बगैर ईमान की रोशनी के ये दुनिया तुम्हें बहुत कुछ, सब कुछ दिखाई दे रही है। मौत के बाद की ज़िंदगी से अंधे हो। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला बड़ा कृपालु, बड़ा दयावान है। कुरान मजीद में इसलिए सबसे पहले फरमाता है, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सब तारीफ़ मेरे लिए हैं, मैं सारे जहानों का पालने वाला हूँ। और रहमान रहीम, जो बड़ा मेहरबान, मैं मैं बड़ा मेहरबान, बहुत रहम करने वाला हूँ। अल्लाह ताला सबसे ज़्यादा मेहरबान और रहम करने वाला है। जभी तो लोग इस धरती पर सबसे ज़्यादा अल्लाह के नाशुक्रे भरे पड़े हैं। तो अल्लाह ताला इम्तिहान ले रहा है, नाशुक्रों को इम्तिहान लेने के लिए खिलाता है, पिलाता रहता है। वरना अगर मेहरबान ना हो, अल्लाह ताला कृपालु दयावान ना हो, तो एक दाना भी किसी को नहीं खिलाता, खिलाएगा, एक दाना भी किसी को नहीं खिलाता। मगर अल्लाह का नाशुक्रा मौत के बाद अल्लाह की एक नेमत, एक दाना न खा पा खा पाएगा, जहन्नुम की आग में सजा पाएगा। ये तो इम्तिहान का जहान है, इसलिए वो इम्तिहान ले रहा है, खिला रहा है और पिला रहा है। तो मेरे भाइयों, इस दुनिया में सबको जीवन का समय देता है वो मालिक। manushya jeevan ka uddeshya, <clears throat> इंसान की ज़िंदगी का मकसद यही है कि अपने जीवन के समय को कामयाब बना और किसी के पीछे ना पड़, किसी के बारे में ना सोच। दुनिया में बुराई आम है तो तू बुराई के पीछे ना पड़, तू सच्चाई का साथ दे। तू इस दुनिया में अकेला आया है और तुझे मरकर अकेले ही जाना है, इसलिए तू सच्चाई का साथ दे। तुझे अपने मालिक के दरबार में अकेले हाजिर होना है। मरने के बाद कोई किसी का जिम्मेदार नहीं होगा, जिसने जो किया है उसे भरना पड़ेगा। तू शांतिपूर्वक अपने मालिक की मर्जी को समझ, उसे राजी करके जा, दुनिया के पीछे न पड़। ये दुनिया धोखा है। मौत पर जब वो मालिक तुझे बुलाएगा, दुनिया की कोई ताकत तुझे मौत से नहीं बचा पाएगी। तो जीवन का मकसद यही है कि हम अपने मालिक को अपने जीवन के समय में पहचानें, सच्चाई के द्वारा, अच्छाई के द्वारा, और उसे राजी करके जाएं और मौत के बाद जन्नत में हमेशा कामयाबी का जीवन पाएं, जहन्नुम की आग से बच जाएं। कामयाब वही है जो जहन्नुम से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल किया, जन्नत में दाखिल किया किया गया।
तो शांतिपूर्वक अपने बनाने वाले सच्चे मालिक की मर्ज़ी को समझें, उसका सही ज्ञान हासिल करें। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि भाई इल्म ज्ञान कोई दवाई की पुड़िया नहीं है, मैं आपको पिला दूँ आपको आ जाएगा। इल्म तो धीरे धीरे सीखना पड़ेगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि हमारे चैनल के अंदर जा कर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी जल्दी आप सच्चाई को समझ सकें। तो याद रखें, दुनिया में जो भी झूठ और बुराई की तरफ बुलाए, चाहे वो हमारा कोई भी लगता हो, रिश्ते में माँ बाप भाई बहन, उसके बहकाए में ना आएँ, उन लोगों के बहकाए में ना आएँ, सच्चाई का साथ दें, क्योंकि मरकर हमें अकेले लौटना है और जब हमारी मौत का वक्त आ जाएगा तो दुनिया में कोई रिश्ता नाता हमें मौत से नहीं बचा पाएगा। इसलिए सच्चाई का साथ दें। सच अल्लाह का है और झूठ शैतान का है। सच्चाई पर चलने वाले ही मौत के बाद कामयाब होंगे। यही हमारे अंदर ईश्वर की, अल्लाह की रची हुई रचना है कि ईमानदार बन या बेईमान बन, सच्चाई को पसंद कर या झूठ को पसंद कर। ये उसने हमें फ्री विल दिया है, छूट दिया है, मौत तक का समय दे दिया है। अब जो सच्चाई पर चल के मरेगा वो कामयाब होगा, जो झूठ और बुराई पर चल के मरेगा वो नाकाम होगा। इसीलिए कुरान में कहा गया है कि मरने के बाद सच्चे मोमिन, ईमानदार, ईमान वाले ही कामयाब होंगे। याद रखें, हकीकत में सच्चा मोमिन ईमानदार वही है जो बुराई को जो है रोकता हो, बुराई से लोगों को रोकता हो। और सबसे बड़ी बुराई धरती पर क्या है कि अल्लाह के अलावा औरों की इबादत की जाए, औरों की पूजा की जाए, अल्लाह के अलावा औरों के आगे सर झुकाया जाए। तो याद रखें, हकीकत में सच्चा मोमिन ईमानदार वो है जो शिर्क शिर्क की बुराई को हाथ से रोके, अल्लाह की धरती पर इबादत करा कराए, लोगों को ज्ञान बताए कि मूर्ति पूजा गलत है, इंसानों की पूजा मत करो, इस धरती में जितनी भी चीज़ें हैं उस मालिक की पैदा की हुई हैं, उसके आगे झुको, उसकी उसकी पूजा करो, नमाज पढ़ो। तो सच्चा मोमिन ईमानदार वो है जो सबसे बड़ी बुराई शिर्क को एक ईश्वरवाद धरती पर फैलाए, एक ईश्वर के अधिकार लोगों को बताए और गलत चीज़ों की पूजा से लोगों को रोके। अल्लाह ने अगर इतनी ताकत दी है कि हाथ से रोक सके तो हाथ से रोके, इतनी भी ताकत ना हो तो फिर जबान से रोके, इतना भी ना हो तो कम से कम दिल से तो बुरा समझे कि ये गलत हो रहा है। जो दिल में भी बुराई को बुरा नहीं समझता उसके पास कोई ईमानदारी नहीं है, कोई सच्चाई नहीं है। वो चाहे मुसलमानों का रूप अपना कर नमाज पढ़ता रहे, रोज़े रखता रहे, हज करता रहे, सारे अमल करता रहे, मगर बगैर ईमान के उसके अल्लाह ताला कोई अमल कबूल नहीं करेगा। तो जो बगैर ईमान के नमाज़ पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, वो सिर्फ मुसलमानों के घर में पैदा हो गए हैं, रस्म अदा करते हैं। रस्म कहते हैं किसी भी चीज़ को बिना सोचे बिना समझे उसको अदा करते रहना, ना सोचना ना समझना कि क्या सही है क्या गलत है, ना गौर करना कितना सच है कितना झूठ है। और मेरे भाइयों, जो चीज़ दिखाई नहीं देती, जो चीज़ दिखती नहीं है, उसमें हमें बहुत बारीकी से गौर करने की ज़रूरत है, तभी हम सच्चाई को समझ पाएंगे।
जैसे संसार का सच्चा मालिक हमें दिखाई नहीं नहीं देता है तो हम बारीकी से उसकी तहकीक करें, हाँ उसकी पहचान बारीकी से करें, तब हम समझ पाएंगे। तो याद रखें, हमारे शरीर में ताकत और कुव्वत ये सिर्फ अल्लाह ने दी है और इसीलिए दी है ताकि इस ताकत से, इस कुव्वत से, अकल की ताकत से, शरीर की ताकत से हम अपने मालिक की तरफ कोशिश करें, मेहनत करें, उसका ज्ञान हासिल करें, सच्चाई पे खुद भी चलें, सच्चाई को दुनिया में फैलाएं। अगर हमने ये ताकत अल्लाह के लिए लगाई तो कामयाब है जीवन, और अगर हमने ये ताकत अल्लाह को भूल कर, अल्लाह की नाशुक्री करके, सच्चाई को नज़रअंदाज करके, अपनी मौत को भूल करके दुनिया में लगाते रहे और जीवन का समय पूरा कर दिया, तो मेरे भाइयों मौत के बाद नाकामी है हमेशा के लिए। तो मालिक की सही पहचान और जीवन का सही मकसद, इसके बारे में हमारी बहुत सारी वीडियो हैं। हमारे चैनल के अंदर जा कर के एक एक करके सभी वीडियो देखें और सुनें, ताकि जल्दी से जल्दी आप सच्चाई को समझ सकें। उम्मीद करता हूँ कि सवाल का जवाब हो गया और भाई इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।